सभी मेरे सीनियर और जूनियर सभी दोस्तों, मैं आज का एक छोटा सा वीडियो में ये बताना चाह रहा हूँ कि यूट्यूब में वीडियो बहुत बनाते हैं, मैं भी बना देता हूँ, लेकिन मेरा बनाने का मकसद यूट्यूबर्स के अंदर जो प्रोफेशनल वर्क का नहीं है। मैं चाहता हूँ कि मैं कितना मेरे नॉलेज को दुनिया को फ़ायदा पहुँचा सकता हूँ, उतना ही मेरा मकसद है। तो मैं सिर्फ एक तरह से यूट्यूब चैनल बनाने वालों के लिए एक संदेश देना चाह रहा हूँ, जो आम आदमियों के लिए नहीं है, या आम आदमी चैटिंग करते हैं या उनको जब कमेंट करते हैं तो कमेंट में ये ज़रूर पूछे, भाई आपने वीडियो तो बनाया, लेकिन वीडियो के अंदर अगली बार वीडियो में ये चीज़ ज़रूर बताए ताकि ये जानकारी मिले कि क्या ये यूट्यूब क्यों बनाया, कैसे बनाया, इसका क्या फ़ायदा हो रहा है और इससे दुनिया को क्यों बेनिफिट होगा, क्यों देखना चाहिए। तो ये मैं आज का जो टॉपिक है, सबसे पहले मैं टॉपिक कर रहा हूँ यूट्यूब के शुरुआती में यूट्यूबर को क्या बताना चाहिए या बोलते हैं। मैंने जो सेंस किया है वो, तो मैंने जो पॉइंट नोट करके रखे हैं वही पॉइंट मैं रिपीट करके बताऊंगा। लिखा हुआ है, हाँ, यूट्यूब चैनल बनाने वाले वीडियो शुरू होने से पहले हाँ, वाणिज्यिक नैतिकता का पालन करते हैं। तो जैसे कि वो अपना वीडियो के अंदर हमको सूचना देते हैं, तो टॉपिक वन के ऊपर है वीडियो का उद्देश्य बताते हैं। यह वीडियो का उद्देश्य स्पष्ट करते हैं कि ताकि दर्शकों को यह समझने में मदद मिले कि वीडियो क्या प्रस्तुत करेगा। मतलब वीडियो बनने से पहले उसे ये पता चल जाता है शुरुआती जो पार्ट ऑफ फाइव परसेंट वीडियो के अंदर कि उस वीडियो के दौरान वो क्या बताने वाला है, जो कि उसे क्या बेनिफिट मिलने वाला है जो उस वीडियो देखने वालों को। यूट्यूबर को खुद को क्या मिलेगा नहीं मिलेगा उससे मतलब नहीं है, मेन है दर्शकगणों को क्या मिलेगा। तो इसके लिए जो वीडियो बनाने वाले का पॉइंट पहला रहता है, यही स्पष्टीकरण रहता है। दूसरा क्या है, वो स्वागत के लिए संदेश देगा। तो सेकंड में स्वागत के लिए संदेश क्या देता है कि आमतौर पर घर पे वह दर्शकों का स्वागत करने और उन्हें अपने चैनल के साथ जुड़ने के लिए एक संदेश देते हैं। तो आ, मैं वो भी बताता हूँ कि यदि कोई मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करता है, लाइक करता है और उसमें कमेंट करता है और वो मेरे यूट्यूब चैनल की कोई कमी पेशी बताता है, तो मैं भी उसके बारे में उसको कुछ ना कुछ आगे प्रोग्रेस करके अगली बार डालने की कोशिश करूँगा। यही बाकी के लिए भी होता है, वो अपना टारगेट को, मकसद को समझाने की कोशिश करते हैं।
तो इसको स्वागत संदेश के नाम से जाना जाता है और ये करना चाहिए। अभी तीसरा है कि यूट्यूबर्स को क्या क्या करना चाहिए, जो क्या बताना चाहिए। तो ये नेक्स्ट टॉपिक के अंदर है, वो तीसरा टॉपिक में ये बताएँगे कि कार्य प्रणाली को बताना होगा कि उन्होंने क्या, ये क्यों, कैसे करेंगे। तो उसके बारे में वो वीडियो को कैसे बनाए जाते हैं, संपादन प्रक्रिया और शैली के बारे में दर्शकों को जानकारी प्रदान करते हैं। तो उस वीडियो में जो एक्टिविटी है, वो एक्टिविटी को समझाएँगे कि किस तरह से ये कार्रवाई किस तरह से किया जाना चाहिए, क्या होना चाहिए और उससे क्या आपको समझ में इजी से आना चाहिए। फिर उसके बारे में अगले जानकारी है जो ये देंगे कि आगामी कंटेंट की जानकारी। तो कई बार वो आगामी वीडियो की एक छवि देते हैं या दर्शकों को उनके विचार और आगामी परियोजनाओं के बारे में प्रक्रिया समझाते हैं कि वो बताते हैं कि मैं भविष्य में क्या कौन सी वीडियो बना सकता हूँ। यदि आप कमेंट करके बताते हो, आपकी रिक्वायरमेंट होती है, आप चाहते हो कि मैं ऐसा ही वीडियो बनाऊँ, तो इसी वीडियो के बारे में बताएँगे तो उसकी जानकारी देते हैं कि आगे कौन सी वीडियो या वीडियो का एक छोटा सा झलक दिखा देते हैं। झलक दिखा देते हैं, छोटा सा सैंपल दे देते हैं, जिससे पता चल जाता है कि अगली वीडियो कौन सी आने वाली है और वो सब्सक्राइब करके उसका इंतज़ार करते हैं। सब्सक्राइब करने से ऑटोमेटिक ही वो दिखने लग जाती है। फिर इसके बारे में जो है कि लास्ट टॉपिक पे मैं ऐसा बताना चाह रहा हूँ, जो समझाना चाह रहा हूँ कि इसमें क्या कार्रवाई करना चाहिए या किस तरह का है, तो वो आखिर में एक ऐसा चीज़ बता देते हैं कि जिससे वीडियो के बारे में जो प्रोडक्ट के बारे में बता रहे हो या जो आपका हेल्थ है या बेनिफिट है, किसी भी तरह की जानकारी को यदि समझाना चाह रहे हैं तो वो क्या करेंगे, आपको सबसे पहले वो अपना कॉन्टैक्ट का इन्फॉर्मेशन देंगे। कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन में क्या है, मैं एक लिंक भेज रहा हूँ या मेरा इसमें फ़ोन नंबर दिख रहा है या ये मेरा मेल आईडी है, इसके थ्रू आप इससे संपर्क कर सकते हो, इसकी ये चीज़ की जानकारी आप जुटा सकते हो। तो इस तरह की इन्फॉर्मेशन के अंदर उस संपर्क में है, तो संपर्क के रिलेटेड टॉपिक्स मैंने क्या लिखा है उस टॉपिक्स को बताता हूँ। संपर्क की जानकारी, वे अपने दर्शकों को जो स्पेशल मीडिया व अन्य प्लेटफार्मों पर संपर्क करने के लिए कहते हैं, जिससे साक्षर करते हैं, उसके समझाते हैं कि यहाँ से ये बेनिफिट हम नहीं दिला पा रहे हैं तो आप इसके लिए कोई और बेनिफिट दे सकते हो या इस तरह का आप फ़ायदा उठा सकते हो। तो इस तरह के जो संपर्क लेने के लिए कनेक्टिविटी में रहते हैं। तो मैं बस इतना ही बताना चाह रहा था कि यूट्यूबर का जो वीडियो का स्टार्टिंग में क्या होता है, क्या होना चाहिए, आपने क्या बताना चाहिए उनको। ठीक है, ओके, बाय बाय।